अगर हम लोग बात करते हैं bldc motor के बारे में, तो सबसे पहले हमने जो तीन ऑब्जेक्टिव लेके चले थे, हमने सबसे पहला ऑब्जेक्टिव टेस्ट करा। हमने ये देखा कि अगर थ्री फेज सप्लाई मैं किसी एक थ्री फेज बैलेंस सप्लाई किसी अगर मैं मशीन को दे देता हूँ तो वहाँ से कैसे rotating magnetic field जन्म होगी लेगी, इस पर हमने चर्चा करी थी। हमने क्या करा ऐसा करने के लिए, ये चीज़ प्रूफ करने के लिए या कह सकते हो ये चीज़ को चेक करने के लिए मैंने क्या करा, मैंने सबसे पहले थ्री फेज वेवफॉर्म बना ली और उसके बाद उस पर इंटरवल मार्क कर लिए कि भाई पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ऐसे करके सिचुएशंस मार्क करी। Then हमने देखा, हमने एक रूल्स बनाया, सिंपल सा रूल था कि हमें पीक को ट्रैक करना है, पॉजिटिव पीक मतलब नॉर्थ पोल और नेगेटिव पीक मतलब साउथ पोल। ये हमने करके देखा। ऐसा करके हमने एक सीक्वेंस जनरेट करा। Then हमने जब उस सीक्वेंस को प्लॉट करा तो हमने देखा कि रोटर के और स्टेटर, यानी कि अगर हम मशीन के ऊपर प्लॉट करते हैं सीक्वेंस, तो वहाँ पे हमें एक rotating magnetic field देखने को मिलेगी, यानी कि एक एयर के अंदर एक नॉर्थ पोल और साउथ पोल घूमते हुए देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ यानी कि यहाँ से प्रूव कर दी हमने कि अगर three phase balance supply, balance मतलब one twenty degree phase apart और one twenty degree space apart, अगर ऐसी सप्लाई मैं दे देता हूँ स्टेटर में तो वो एक rotating magnetic field को जन्म देगा। ठीक है, यहाँ तक हमने सीखा था। Then हमारे पास एक आइडिया है कि क्यों ना सेम कॉन्सेप्ट अगर मैं inverter जनरेट करने की कोशिश करूं, यानी कि अगर inverter से भी हम लोग three phase A C waveform generate कर पाए, balance three phase A C waveform, तो वो भी एक rotating magnetic field बनाएगा। ऐसा करने के लिए हमने क्या करा, हमने inverter बनाया अपना, inverter के अंदर स्विचेस लगाए और उन स्विच का पैटर्न डिसाइड करा पुराने लेक्चर्स में। और फाइनली हमने देखा कि जब हम उन उन्हें उन स्विचेस को एक प्रॉपर सीक्वेंस में ऑन ऑफ करेंगे तो वो भी three phase A C waveform बनाएंगे। और जब भी three phase A C waveform बनाएंगे, क्योंकि ये बिल्कुल सिमिलर होगी, ऑलमोस्ट सिमिलर होगी कुछ हार्मोनिक्स के साथ, ये जो हम supply A C three phase A C देते हैं उसकी तरह होगी, तो ये भी एयर के अंदर एक rotating magnetic field को जन्म दे देगी। ठीक है, और यहाँ से हमारी जो मशीन थी वो हमने यहाँ तक, यानी कि अब तक हमने bldc motor के अंदर एक rotating magnetic field बना दी थी पिक्चर में। ठीक है, लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं, एक प्रॉब्लम थी, आपको याद होगा जब मैंने पुराने लेक्चर्स अभी पीछे लिए हैं, तो जब भी हम rotating magnetic field की बात करते हैं और सिंक्रोनस मशीन की बात करते हैं, यानी कि कोई भी ऐसा रोटर जो एक rotating magnetic field के साथ रोटेट करना चाह रहा है लॉक होके, तो वहाँ पे एक प्रॉब्लम होती है, और वो प्रॉब्लम होती है कि self start की, यानी कि ऐसी मशीन जिनके अंदर rotating magnetic field के साथ आपको अगर रोटर को घुमाना है, तो हमने देखा है जो कन्वेंशनल मशीन थी वो self start नहीं हो पा रही थी। रीज़न आपके सामने था, रीज़न था इनर्शिया, और वो इनर्शिया क्या कर रहा था, वो रोटर को लॉक नहीं होने दे रहा था, यानी कि जितनी तेज़ी से rotating magnetic field घूमती है इनिशियल कंडीशन में रोटर अपने आप को उतनी तेज़ी से घुमा नहीं पा रहा था, जिसकी वजह से वो लॉक नहीं हो पा रहा था और रोटर ऑसिलेट करके रह जा रहा था। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम थी। Now bldc motor हमने बनाया तो हमने तीन ऑब्जेक्टिव सेट करे थे। पहला ऑब्जेक्टिव था कि हम ये टेस्ट करें कि भाई rotating magnetic field बनती है कि नहीं थ्री फेज सप्लाई, वो कर लिया। दूसरा था inverter के थ्रू थ्री फेज सप्लाई बनाना, स्विच ऑन ऑफ करके, वो भी कर लिया। ना तीसरा हमारा जो बड़ा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव था कि क्या हम लोग self start बना पाएंगे, तो अब ये पूरा लेक्चर हम इसी पे काम कर रहे हैं।
तो याद होगा जब मैंने ब्रीफ दिया था आपको, जब हमने bldc motor का फर्स्ट लेक्चर दिया था, वहाँ पे बताया था कि self start करने के लिए हमने क्या करा है, हमने एक ऑटो सिंक्रोनाइज inverter का इस्तेमाल करा है। नॉर्मल inverter नहीं, ऑटो सिंक्रोनाइज inverter, ठीक है। और ये जो ऑटो सिंक्रोनाइज inverter है ये किस तरीके से काम करेगा, इन सारी चीज़ों को हम लोग इस लेक्चर के अंदर चर्चा करेंगे और देखेंगे कि कैसे bldc motor को हम लोग self start बना सकते हैं। तो मेरा नाम प्रांजल है और ये पूरा लेक्चर में हम लोग उस लॉजिक की डिस्कस करेंगे, उस लॉजिक को, उस कॉन्सेप्ट को या उस स्टोरी को डिस्कस करेंगे, कवर करेंगे, जिससे हम क्या कर सकते हैं, अपने inverter को, bldc motor को एक self start बना सकते हैं। और यहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा कि ये सिंक्रोनाइज्ड inverter का क्या मतलब होता है। क्लियर हो गया? तो ये सारी चीज़ें हम लोग बड़ी डिटेल में सीखेंगे। इस लेक्चर को देखने के बाद तुम्हें पता चल जाएगा कि bldc motor self start अगर होती है तो क्यों होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे, what is the relation between X D and X Q of S P M rotor. ये आपको अभी निकाल के दिखाना है। क्वेश्चन ये है कि भाई एक्स डी और एक्स क्यू, आपको पता होगा डायरेक्ट एक्सिस रिएक्टेंस और क्वाड्रेचर एक्सिस का जो रिएक्टेंस होता है, ये पूछा जा रहा है कि एस पी एम रोटर के अंदर इनके बीच का क्या रिलेशन होता है, एक्स डी ज़्यादा होता है, कम होता है, ये सारी चीज़ें चार ऑप्शन आपके सामने हैं। इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करें, इसको मैं इस लेक्चर के एंड में डिस्कस करूंगा। अगर आपको ये सॉल्व, इसका आंसर आ गया है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हैं, और अगर आपने नहीं निकाला है तो कॉपी पे नोट कर लें, इसको हम लास्ट में डिस्कस करेंगे। चलिए आगे चलते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं self start bldc का मतलब क्या हुआ। ना अगर मैं चाहता हूं कि मेरी bldc motor जो है वो self start हो, ठीक है, तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा। सबसे पहला स्टेप, इसके लिए जो rotating magnetic field है वो must be synchronize with rotor. यानी कि ये हमने पुराने लेक्चर में चर्चा की थी कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी bldc motor self start हो, तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो तुम्हारा रोटर है मोटर का, bldc motor का, वो rotating magnetic field के साथ सिंक्रोनाइज रहे। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? RMF का मतलब rotating magnetic field. Clear. Now ऐसा करने के लिए मुझे दो चीज़ें चाहिए। पहली चीज़ मुझे चाहिए रोटर पोजीशन sensor, ठीक है, यानी कि एक मुझे पहला रिक्वायरमेंट आ गया कि एक रोटर पोजीशन sensor मुझे चाहिए होंगे, और दूसरा रिक्वायरमेंट आ गया स्विचिंग फ्रिक्वेंसी कंट्रोल, यानी कि rotor position sensor plus switching frequency control. अगर ये दो चीज़ें मुझे मिल गई तो मैं अपनी rotating magnetic field और रोटर को एक दूसरे के साथ सिंक्रोनाइज कर सकता हूँ। अब ये कैसे? तो रोटर पोजीशन sensor का पहले काम समझ लेते हैं। ये क्या करेगा रोटर पोजीशन sensor, ये बताएगा कि रोटर की क्या पोजीशन है, यानी कि रोटर कहाँ पर है, या फिर कह सकते हैं रोटर की स्पीड कैसी है। तो ये दोनों चीज़ें हम पता कर सकते हैं अगर हमें पोजीशन पता चल जाए। फॉर एग्जाम्पल हमें पता है कि ट्रेन भाई कितनी दूर है, कौन से स्टेशन पे है, तो वहाँ से दूसरे स्टेशन पे कितनी देर में जा रही है, वहाँ से हम स्पीड निकाल लेंगे। ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। और इसी तरीके से उसकी पोजीशन को पता कर सकते हैं। तो rotor position sensor one of the most important part है self start B L D C motor का। क्लियर हो गया। तो एक तो हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी, दूसरा है स्विचिंग फ्रिक्वेंसी कंट्रोल। अब मान लेते हैं हमें पता चल गया कि रोटर जो है हमारा वो तीस की स्पीड, तीस आर पी एम की स्पीड से चल रहा है, ठीक है। तो अगर मैं चाहता हूं मेरी rotating magnetic field इसके साथ सिंक्रोनाइज चले, तो rotating magnetic field को भी हम कितने पे चलाएंगे, तीस आर पी एम पे चलाएंगे भाई, ठीक है। अब rotating magnetic field की अगर हम बात कर लेते हैं, rotating magnetic field की जो स्पीड होती है एन एस, एन एस होती है इक्वल टू कितना होता है, one twenty F by P. देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ये one twenty F by P. तो एन एस क्या है, एन एस हमें पता है rotating magnetic field की स्पीड है। नाउ अगर हम जानते हैं, अगर हमें ये पता चल गया रोटर पोजीशन sensor से कि रोटर कहाँ पर है और उसकी कितनी स्पीड है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, लॉक करने के लिए एन एस की भी स्पीड उतनी ही कर देंगे। क्लियर हो रहा है? तो यानी कि ये मस्ट बी इक्वल कर देंगे एन आर के, ठीक है, यानी कि रोटर की स्पीड के। और जैसे ही तुम ये करोगे, इसके लिए तुम्हें क्या चाहिए होगा, इसके लिए हमें फ्रिक्वेंसी पे काम करना पड़ेगा। देखो पोल तो फिक्स हो गए, ठीक। अब एन एस अगर तुम्हें एन आर के बराबर करनी तो कहाँ चेंज कर सकते हो, तो फ्रिक्वेंसी के अंदर हम चेंज कर सकते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे लिखी, इसीलिए मुझे क्या चाहिए, स्विचिंग फ्रिक्वेंसी कंट्रोल भी मेरे हाथ में होना चाहिए। यानी कि एक तो मुझे रोटर की पोजीशन पता करने के लिए sensor होने चाहिए कि रोटर कहाँ पर है, उनकी कितनी स्पीड है। दूसरा मेरे पास एक रिमोट कंट्रोल होना चाहिए जिससे मैं क्या कर सकता हूँ, rotating magnetic field की फ्रिक्वेंसी को कंट्रोल कर सकता हूँ। अब ये कैसे करेंगे, तो फ्रिक्वेंसी को कंट्रोल यहाँ पे लिखा हुआ है to control the speed और with respect to rotor. Now ये फ्रिक्वेंसी कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो स्विचेस आप देख रहे थे, ये जो स्विच हमने याद है inverter में स्विच लगाए थे ऐसे करके, S one S two S three S four ऐसे करके स्विच लगाए थे, इनकी फ्रिक्वेंसी को कंट्रोल करेंगे, यानी कि इनके ऑन और ऑफ की जो टाइमिंग है उसको हम लोग कंट्रोल करेंगे, ऑन ऑफ की टाइमिंग को। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, आइए समझ में आ रहा होगा। तो अगर मैं चाहता हूँ मेरी B L D C motor self start रहे, तो उसके लिए दो काम करने हैं। एक तो मुझे रोटर पोजीशन sensor चाहिए होगा और एक स्विचिंग फ्रिक्वेंसी कंट्रोल, यानी कि जो हमारी three phase waveform inverter से जनरेट हो रही है उनको जनरेट करने वाले जो स्विच हैं उनके ऑन ऑफ की फ्रिक्वेंसी का कंट्रोल मुझे अपने हाथ में चाहिए। ठीक है, क्लियर हो गया। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि N R equal to N S रहे। नाउ अब देखो यहाँ पे बड़ा इंपॉर्टेंट आ जाता है, यानी कि हमने नया क्या करने वाले हैं। तो देखो ये inverter हमने three phase inverter का इस्तेमाल करा था, this is three phase inverter six switch वाला, सिक्स स्विच कह लो या फिर छः पल्सेस कह लो, सिक्स पल्स inverter का इस्तेमाल करा था हमने अभी पीछे वाले लेक्चर में थ्री फेज वेवफॉर्म को जनरेट करने के लिए। ठीक है, तो अब ये जो स्विच देख रहे हो ना, S one S two S three S four S five S six, ये किस सीक्वेंस में ऑन होंगे ये कौन डिसाइड करेगा, ये हमने पुराने लेक्चर के अंदर डिसाइड करा था। ये पूरा सीक्वेंस था कि पहले वाले पार्ट में ये ये ऑन होंगे S one S five S six, उसके साठ डिग्री बाद S one S two S six on होंगे, उसके साठ डिग्री बाद S two S four S six on होंगे। तो इनका जो सीक्वेंस है वो हमने डिसाइड करा था पुराने लेक्चर के अंदर, देखा था कैसे डिसाइड करते हैं with the help of three phase waveform. Three phase waveform को हमने uh, एकदम एप्ली एकदम पूरा रेप्लिकेट करने के लिए, पूरा कॉपी करने के लिए हमने ये स्विचिंग सीक्वेंस वहां से जनरेट करा था। नाउ अब बात आ रही है टाइमिंग की, यानी कि ये जो लेक्चर है ये डिस्कस करेगा टाइमिंग में, यानी कि स्विच कब, कौन सा स्विच ऑन होना है ये डिसाइड करा था इस स्विचिंग सीक्वेंस ने।
कब ऑन होना है ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा स्विचिंग टाइमिंग। बात समझ में आ रही है? यानी कि जो ऑन ऑफ फ्रिक्वेंसी है, देखो स्विचिंग टाइमिंग का मतलब होता है जैसे एस वन है, कब ऑन होगा और कब ऑफ होगा, तो इसे हम कहते हैं ऑन ऑफ टाइमिंग। तो ये जो ऑन ऑफ टाइमिंग है या फिर ऑन ऑफ की जो फ्रिक्वेंसी है या जो स्विचिंग फ्रिक्वेंसी है, ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा रोटर की position. So this is the new modification, और यही है तुम्हारा auto synchronized inverter. ये है auto synchronized inverter. बात समझ में आ रही है यहाँ पे? ऑटो सिंक्रोनाइज का मतलब क्या हुआ कि खुद ब खुद ये सिंक्रोनाइज हो रहा है, और जो inverter है उसकी जो स्विचेज हैं वो कब कब ऑन ऑफ होंगी, उनकी टाइमिंग जो हो रही है वो ऑटोमेटिकली सिंक्रोनाइज हो रही है with the help of rotor position. Clear हो रहा है यहाँ पे? तो रोटर पोजीशन बताएगी, ठीक है। तो सबसे पहले समझ लो, inverter हमने ले आए मार्केट से खरीद के, उसके अंदर स्विच लगे हुए हैं। स्विच किस पैटर्न में ऑन ऑफ होंगे ये बताएगी थ्री फेज वेवफॉर्म जो हम जनरेट करना चाह रहे हैं, वहां से हमने डिसाइड कर लिया। पर कब ऑन और ऑफ होंगे, कितनी फ्रिक्वेंसी से ऑन और ऑफ होंगे, यानी कि एक सेकंड में ऑन होगा, एक सेकंड मतलब हम लोग स्विच करेंगे, यानी कि यहाँ फॉर एग्जांपल यहाँ से, यानी कि ये वाला पैटर्न मान लेते हैं इस समय पर्टिकुलर सेकंड पे ये वाला पैटर्न चल रहा है। अब यहाँ से ये दूसरा पैटर्न है ये कितनी देर बाद ऑन होगा, एक सेकंड बाद, दो सेकंड बाद, एक मिली मिली सेकंड बाद, एक माइक्रो सेकंड बाद। तो यहाँ से यानी कि स्विचिंग पैटर्न वन से, यानी कि ये है पैटर्न वन, पैटर्न वन से पैटर्न टू पे कितनी देर में स्विच कर रहे हो ये कौन बताएगा, ये ये जो स्विचिंग है ये हो गया स्विचिंग टाइमिंग। और ये कौन बताएगा, ये बताएगा रोटर की पोजीशन, रोटर पोजीशन sensor आपको बताएगा। क्लियर हो गया? सो I hope धीरे धीरे समझ में आ रहा होगा। मैं आपको बिल्कुल धीरे धीरे करके अपने कॉन्सेप्ट की तरफ ले जा रहा हूँ। डायरेक्ट बताऊंगा तो बड़ा कॉम्प्लेक्स होगा, सब छोड़ दोगे, इसीलिए मैं आपको धीरे धीरे पिक्चर के अंदर ले जा रहा हूँ। आपको ध्यान से समझना, मेरे साथ चलते रहना। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हो। अगर अभी भी थोड़ा सा दिक्कत हो रही तो पीछे जाके रिवाइंड करके वापस इस लेक्चर को देखते हुए यहाँ पे आओ, थोड़ा सा कनेक्ट ज़्यादा अच्छे से कर पाओगे। नाउ आगे चलते हैं। Now this so अभी हमने जो भी रिक्वायरमेंट देखी उसके बेसिस पे हमने कंप्लीट इलेक्ट्रॉनिक कम्यूटेटर का सर्किट यहाँ पे बना रखा है। इसको जरा देखते हैं। देखो ये ऊपर वाला जो सर्किट देख रहे हो ये तो हमने पीछे ही डिस्कस कर लिया था। हमने एक थ्री phase inverter ले लिया था, ये स्टेटर था जिसके ऊपर थ्री फेज वाइंडिंग थी, और ये थ्री फेज वाइंडिंग को मैंने यहाँ पे खोल के रखा हुआ है स्टार कनेक्शन में। क्लियर हो गया यहाँ पे, ये सिंपल है। नाउ यहाँ पे आता है रोटर का रोल। अब ये देखो रोटर पोजीशन sensor, अब मैंने अभी बार बार कह रहा था rotor position sensor, rotor position sensor, तो यहाँ पे वो लगे हैं रोटर पोजीशन sensor, ये लगे हुए हैं, ये देख रहे हो ना, ये जो इस तरीके के कर्व शेप के लगे हैं। अच्छा एक बात और ध्यान रखना, अगर आप चाहते हो कि मैं रोटर पोजीशन sensor के ऊपर एक वीडियो बनाऊं तो कमेंट सेक्शन के अंदर पोजीशन sensor के नाम से मैसेज कर दो, positional sensor. अगर आप पोजीशन sensor, ठीक है, तो अगर कमेंट के अंदर पोजीशन sensor के ऊपर अच्छे खासे कमेंट होंगे तो मैं उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। अगर आप चाहते हो कि मैं एक कवर करूं पूरी डिटेल के अंदर कि पोजीशनल sensor कितने टाइप के होते हैं, कैसे काम करते हैं, तो इसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर जितने ज़्यादा कमेंट होंगे उतना ज़्यादा मैं कोशिश करूंगा कि अच्छे से अच्छा वीडियो आपको जल्दी जल्दी दे सकूं। ठीक है, I hope समझ में आ रहा होगा। तो ये हो गया पोजीशन sensor का काम, यहाँ पे लगे हुए पोजीशन sensor. ये पोजीशन sensor क्या करेंगे, ये बताएंगे भाई रोटर कहाँ पर है इस समय, इनका केवल एक ही काम है, ये बताएंगे रोटर कहाँ पर है, और उसी के बेसिस पे हम लोग क्या करेंगे नाउ. अब ये पोजीशन sensor ने ये बता दिया कि रोटर कहाँ पर है इस समय, ये इन्फॉर्मेशन इसने दी।
इस सिग्नल कंडीशनर को, ठीक है। सिग्नल कंडीशनर काम क्या है कि भाई तुमने जो positional sensor ने जो इन्फॉर्मेशन दी वो हो सकता है एक पर्टिकुलर डाटा डाटा के रूप में हो, कुछ भी हो सकता है, मान लेते हैं कोई एनालॉग सिग्नल हो सकता है, कोई डिजिटल सिग्नल हो सकता है। तो सिग्नल कंडीशनर क्या करेगा, उस सिग्नल को लेके उसे मॉड्यूलेट करेगा, उसमें से इन्फॉर्मेशन निकालेगा, ठीक है, और वो इन्फॉर्मेशन देगा ये कंट्रोलर के अंदर। तो सिग्नल कंडीशनर क्या करेगा, जो भी positional sensor की इन्फॉर्मेशन आ रही है ये उसमें से इन्फॉर्मेशन निकाल के कंट्रोलर को कुछ सिग्नल जनरेट करेगा, ठीक है, और ये सिग्नल कंट्रोलर में जाएंगे। कंट्रोलर क्या करेगा, ये जो सिग्नल कंडीशनर के सिग्नल्स आ रहे हैं इनके बेसिस पे स्विचिंग कंट्रोलिंग सिग्नल्स को जनरेट करेगा, ठीक है। स्विचिंग कंट्रोलिंग सिग्नल्स, ये जो स्विचिंग कंट्रोलिंग सिग्नल देख रहे हो ये वो पल्सेज हैं, these are pulses, ये वो पल्स हैं जो इन, ये तुम देखते हो ना स्विचेस के, इनको ऑन ऑफ करेगी, यानी कि कुछ जैसे स्विच वन की एक पल्स होगी इस तरीके से, स्विच टू की एक पल्स होगी इस तरीके से, स्विच थ्री की एक पल्स होगी, ये तो ये जो पल्सेज देख रहे हो ये वो पल्सेज हैं, ठीक है। तो ये जो पल्सेज होते हैं जो इस सर्किट को ऑन ऑफ, मतलब अगर हाई है तो मान के चलते हैं सर स्विच ऑन कर देगी, लो है तो स्विच ऑफ रहेगा। तो ये जो पल्सेज हैं ये कौन जनरेट कर रहा है, ये ये कंट्रोलर जनरेट कर रहा है। क्लियर हो गया। तो हर स्विच को ऑन ऑफ करने के लिए जो पल्स आएगी वो ये कंट्रोलर जनरेट करेगा on the basis of signal conditioner, on the basis of rotor position sensors, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो जो पल्सेज आएंगी, यानी कि जो स्विचेस, मैंने आपको बताया था पुराने लेक्चर में कि inverter के जो स्विच होते हैं इनको ऑन ऑफ करने के लिए पल्स की जरूरत पड़ती है, हर स्विच के लिए एक पल्स की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो छह स्विच हैं, छह पल्स की जरूरत पड़ेगी ना। ये पल्स कहाँ से आएंगी, तो ये पल्स आएंगी कंट्रोलर से। इसके लिए कंट्रोलर काम करेगा, कंट्रोलर इन पल्सेस को जनरेट करेगा। और कंट्रोलर कहाँ से जनरेट करेगा, कंट्रोलर जनरेट करेगा on the basis of data gather from positional sensor, यानी कि जो भी डेटा हम लोग गैदर करेंगे positional sensor से, उसके बेसिस पे कंट्रोलर जनरेट करेगा। तो positional sensor अगर बताएगा कि रोटर सर्टेन पोजीशन पे है तो सर्टेन नंबर ऑफ पल्सेज जो होंगी वो एक्टिवेट हो जाएंगी, यानी कि हाई हो जाएंगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे, और बाकी सब लो रह जाएंगी, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं, अगर मान लेते हैं किसी सिचुएशन में एस वन, एस फाइव और एस सिक्स को ऑन होना है, ठीक है, तो एस वन की पल्स हाई हो जाएगी, एस फाइव की पल्स भी हाई हो जाएगी और एस सिक्स की पल्स भी हाई हो जाएगी, बाकी इन सब की पल्स लो रहेगी, मतलब इसको इस तरीके से लो रहेगी। क्लियर हो रहा है, ये लो, ये लो रहेगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो देखो इनकी पल्स ये ऐसे मान लो, अगर लो ऐसे मान लो, लो हो जाएगी, ये रहा, ऐसे मान लेते हैं, ठीक है। तो देखो इन सब की पल्सेज लो हो गई, एस टू, एस थ्री और एस फोर की लो है और एस फाइव, एस सिक्स और एस वन की हाई है। तो ये हाई है, ये लो है। हाई का मतलब मान लेते हैं ऑन है, तो देखो एस वन ऑन हो जाएगा, एस फाइव ऑन हो जाएगा एंड एस सिक्स ऑन हो जाएगा, तो सिचुएशन वन जो थी वो क्रिएट हो जाएगी। क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है। तो इस तरीके से inverter काम करता है, electronic commutation circuit काम करेगा with the help of positional sensor, with the help of controller. Clear हो गया यहाँ पे। और यहाँ पे जो inverter हम इस्तेमाल करें इसे कहेंगे ऑटो सिंक्रोनाइज्ड। क्यों? क्योंकि देखो ये ऑटोमेटिकली काम कर रहा है, यानी कि इसमें हम मैनुअली हम लोग ऑन ऑफ करने नहीं आ रहे हैं। मतलब जो inverter में हम लोग मैनुअली करते हैं, यानी कि हमने मान लो डाल रखा है, आ, हम टाइमिंग डाल दें ऐसा कोई inverter लें जिसके अंदर हम टाइमिंग डाल दें कि फिफ्टी हर्ट्ज़ के हिसाब से हम अगर टाइमिंग डाल दें इनकी S one S two S three कब कब ऑन होने, तो ये कहलाएगा, मतलब हमने इसको क्या करा है, प्रोग्राम कर रखा है, या कह सकते हो मैनुअली ऑपरेट, मैनुअली नहीं मतलब in the sense programmably operate कर रहे हैं, ठीक है, ऑटो सिंक्रोनाइज नहीं करवाएगा। लेकिन अगर यहाँ देखो तो यहाँ भी ऑटो सिंक्रोनाइज का मतलब क्या हुआ कि ये जो स्विचेस हैं ये अपनी टाइमिंग को चेंज करेंगे, यानी कि ऑटोमेटिकली सिंक्रोनाइज करेंगे with the with the rotor position. Rotor position के साथ ये स्विच जो है वो अपने ऑन ऑफ की टाइमिंग को एडजस्ट करते रहेंगे ऑटोमेटिकली। इसीलिए इस इस टाइप के inverter को हम लोग ऑटो सिंक्रोनाइज inverter का नाम देते हैं। जो शुरुआत के लेक्चर मैंने बताया था यहाँ पे वो चीज़ मैंने एक्सप्लेन कर दी है। क्लियर हो गया, this is auto synchronize inverter. Okay, now plan क्या है भाई, ये सब तुमने बता दिया, बहुत अच्छा लगा जान के, मजा आया, लेकिन अभी भी हमें प्लान नहीं पता चला हम करना क्या चाह रहे हैं। तो प्लान देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लाइड है ये, ये कॉमन सेंस की बात है यहाँ पे हम जो बात करने वाले हैं और उसी के बेसिस पे हम इसको समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कहानी सुन लो जरा, इसको समझने से पहले। मान के चलते हैं दो ड्राइवर हैं भाई, एक ड्राइवर है वन, एक कार वाला, एक मतलब एक ड्राइवर वन है जो चला रहा है कार को, और एक ड्राइवर है टू, ड्राइवर टू। ये जो ड्राइवर है ये फास्ट है, बहुत तेज कार चलाता है, और ये वाला जो ड्राइवर है ये बहुत स्लो कार चलाता है। लेकिन भाई हमने क्या करा है, ये दोनों ड्राइवर हायर करे और हम एक प्रोग्राम में जा रहे थे और हमने कहा है कि दोनों ड्राइवरों को साथ चलना है, यानी कि सिंक्रोनाइज होके चलना है, ठीक है, साथ चलना है। ओके, तो देखो तरीका क्या होगा, आप जरा कॉमन सेंस लगाओ। अगर तुम चाहते हो कि दोनों ड्राइवर साथ में चलें तो होगा क्या, फास्ट वाला थोड़ा आगे बढ़ जाएगा, ठीक है, फास्ट वाला तेज चलता है तो फास्ट वाला थोड़ा सा आगे बढ़ जाएगा। मान के चलते हैं फास्ट वाला जो है वो एक किलोमीटर आगे निकल जाएगा, फिर वहां जाके वो इंतजार करेगा पीछे वाले का, एक किलोमीटर ज़्यादा दे दिया, मान के चलते हैं दो सौ चार सौ मीटर, चार सौ मीटर आगे चलेगा, फिर ये इंतजार करेगा कि पीछे वाला आ जाए। जब पीछे वाला जो स्लो ड्राइवर है वो भी आ जाएगा, तब ये फिर से क्या करेगा, अगेन चार सौ किलोमीटर आगे निकल जाएगा, क्योंकि ये तो बहुत तेज चलाता है, तो ये तेज चलाएगा, फिर से चार सौ किलोमीटर आगे निकले, सॉरी चार सौ मीटर आगे निकल जाएगा, चार सौ मीटर जाके फिर से इंतजार करेगा कि पीछे वाला ड्राइवर जो है वो आ जाए। इस तरीके का हम लोग इस्तेमाल करते हैं अपनी जनरल लाइफ में, जब हम दो गाड़ियां साथ में लेके चलना चाहते हैं, या दो लोग मान के चलते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आप चल रहे हो और आपके साथ कोई एक पर्सन चल रहा है जो थोड़ा स्लो है, तो आप क्या करोगे, आप तेज चलते हो तो आप थोड़ा सा आगे बढ़ोगे, फिर वेट करोगे पीछे वाले के आने का, जब वो आ जाएगा तब फिर आप आगे बढ़ जाओगे। तो इस तरीके से ये एक जनरल प्रोसीजर है जो हम लोग डेली फॉलो करते हैं साथ में चलने के लिए। बस इंजीनियरिंग ने यही, इंजीनियर्स ने यही कॉमन सेंस यहाँ लगा दी। देखो इंजीनियरिंग बेसिकली प्योर एक कॉमन सेंस है। इंजीनियरिंग को कभी भी आप अगर टफ तरीके से देखने की कोशिश करोगे, एक रॉकेट साइंस की तरह देखने की कोशिश करोगे, तो हमेशा आपको परेशान करेगी। ये एक बहुत ही सिंपल और कॉमन सेंस की आ, कह सकते हो, कॉमन सेंस की तरह काम करती है। तो हमेशा इंजीनियरिंग जब भी आप पढ़ें तो एक कॉमन सेंस साथ में लेके चलें। जो चीज़ तुम जनरली करते हो ना, वहीं से इंजीनियरिंग निकल के आई है, कोई अलग चीज़ नहीं है। तो वही चीज़ हम कॉन्सेप्ट यहाँ पे, यही थ्योरी जो सिंपली हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, वही थ्योरी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो प्लान यही है। तो अब होगा क्या, अब देखो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं इस स्टोरी से। ये वाला जो rotating magnetic field है, rotating magnetic field ये क्या है, ये तुम्हारी फास्ट ड्राइवर है, ये आपकी है फास्ट ड्राइवर। और जो रोटर है ये क्या है, ये आपका स्लो ड्राइवर है।
ठीक है। तो अब होगा क्या, हम क्या करेंगे, हमने कहा ठीक बात समझ में आ गई, अब दोनों को साथ में चलाना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम सबसे पहला स्टेप रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड को ऑन करेंगे, वो साठ डिग्री मूव करवा देंगे। तो रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड क्या हुआ, यहाँ से यहाँ साठ डिग्री मूव कर गई। अब रोटर अभी पीछे छूट गया है। अब आगे जाने के बाद जब ये साठ degree rotating magnetic field move हो जाएगी, फिर यहाँ पे हम इंतजार करेंगे बैठ के, हम कहेंगे पहले रोटर को आ जाने दो। अब क्या होगा, उसके बाद थोड़ी देर बाद रोटर भी आ जाएगा। जैसे ही रोटर यहाँ पे पहुंचेगा, यानी कि जैसे ही रोटर हमें हमारे पास आया, हम क्या करेंगे, रोटेट फास्ट ड्राइवर से कहेंगे तुम फिर से ऑन कर दो। तो जैसे ही सेकंड स्टेप क्या होगा, पहला step rotating magnetic field साठ डिग्री मूव करेगी, फिर वहां पे जाके हमें इंतजार करेंगे, ये रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड यहाँ क्या करेगी, वेट करेगी। अब जैसे ही रोटर साठ डिग्री मूव करके रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के पास आएगा, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड फिर से ऑन हो जाएगी और ऑन होके नेक्स्ट स्विच यानी कि साठ डिग्री मूव कर जाएगी फर्दर। तो जैसे ही रोटर रोटर तुम्हारा रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड को अप्रोच करा, मैग्नेटिकली लॉक होने की पोजीशन पे आया, तुरंत ही तुमने क्या करा, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड को, ये नॉर्थ पोल को उठा के साठ डिग्री आगे रख दिया। क्लियर हो गया, साठ डिग्री आगे रख दिया। अब फिर हम यहाँ पे पहुंच के वेट करेंगे, वेट तब तक करेंगे जब तक कि रोटर भी यहाँ पे नहीं आ जाता। तो अब क्या होगा, रोटर यहाँ से घूम के यहाँ पे आ गया। जैसे ही रोटर नॉर्थ पोल के पास आया लॉक करने के लिए, हमने फिर से इस नॉर्थ पोल को उठा के साठ डिग्री आगे रख दिया। तो यहाँ पे जैसे ही रखा, जैसे ही रोटर यहाँ पे आया साठ डिग्री मूव करा, हमने फिर से रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड को साठ डिग्री आगे की तरफ मूव कर दिया। तो यही प्रोसेस चलता रहता है। सबसे पहले रोटेट मैग्नेटिक फील्ड साठ चलेगी, इंतजार, फिर क्या हुआ, रोटर साठ चलेगा, जैसे ही rotor rotor rotating magnetic field के पास पहुंचेगा, हम फिर से रोटेट मैग्नेटिक फील्ड को साठ डिग्री चला देंगे। तो ऐसे करके हम रोटेट मैग्नेटिक फील्ड को साठ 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 ऐसे करके थ्री सिक्सटी चलाते हैं और रोटर भी sixty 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 follow करते हुए थ्री सिक्सटी डिग्री का राउंड कवर करता है। तो ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, ये सिंपल सा प्लान हम लोग फॉलो करते हैं और इसी प्लान से रोटर जो होता है वो हमेशा रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के पास रहता है, उसको कह सकते हो पकड़ नहीं पाता है, लेकिन हमेशा उसके पीछे चलता रहता है। क्यों? क्योंकि उसे दिखती रहती है रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड, उसके रेंज में रहती है। तो ऐसा करने से क्या होता है, एक रेंज रहती है और जिसकी वजह से रोटर और रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड साथ में चल सकते हैं। तो यहाँ पे सिंक्रोनाइजेशन का कॉन्सेप्ट कवर हो जाता है। क्लियर हो गया। तो हो क्या रहा है, जैसे ही रोटर कैच करेगा रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड पोल को, हम क्या करेंगे, पोल को सिक्सटी डिग्री शिफ्ट कर देंगे थ्रू प्रॉपर स्विचिंग कंट्रोल। अब ये क्या है भैया, स्विचिंग कंट्रोल का क्या रोल है, उसको अभी समझते हैं अगले स्लाइड में। तो देखो ये तो कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया, लॉजिक बहुत अच्छा समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं थी। ना इस लॉजिक को जरा अप्लाई करके देखते हैं थोड़ा सा, ये लॉजिक कैसे काम करेगा। तो यहाँ पे हमने जो बात सीखने वाली है कि जितना time taken by rotor to catch the rotating magnetic pole, यानी कि जो टाइम टेक, यानी कि जो रोटर जितना भी समय ले रहा है रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड के पोल को पकड़ने के लिए, वही टाइम जो होगा वो डिसाइड करेगा रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड की स्पीड। यानी कि मान के चलते हैं रोटर यहाँ से साठ डिग्री मान लेते हैं, रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड मूव करी sixty degree, rotating magnetic pole move sixty degree, clear हो गया ना। RMF साठ डिग्री मूव कर गया है। अब रोटर उस साठ डिग्री को कितनी देर में कवर करता है, तो रोटर भी साठ डिग्री मूव करेगा। अब यहां से रोटर साठ डिग्री मूव करने मान के चलते हैं टी रोटर टाइम ले लेता है, यानी कि टी आर टाइम ले ले रहा है। तो जितनी देर में ये रोटर यहां से जीरो से सिक्सटी डिग्री आएगा, ठीक, ये जो टाइम होगा टी रोटर का, यही डिसाइड करेगा स्विचिंग टाइम को, यानी कि ये जो टाइम है ये डिसाइड्स करेगा rotating magnetic field की स्पीड को। अब rotating magnetic field speed का मतलब स्विचिंग टाइमिंग को। कैसे, जैसे मान के चलते हैं ये वाला स्विच ऑन था, ये वाला स्विच अगर हम ऑन कर देंगे तो हमारी rotating magnetic field जो है मान के चलते हैं वो यहाँ पे आ गई। अब जैसे ही रोटर यहाँ से सिक्सटी डिग्री मूव करके यहाँ पे आएगा तो हमें क्या करना है, अब अगला स्विचिंग पैटर्न ऑन करना है। अगला स्विचिंग पैटर्न मतलब इस नॉर्थ पोल को सिक्सटी डिग्री शिफ्ट करना है। पीछे हमने यही सीखा था, हम इस चाहते हैं ये नॉर्थ पोल जो है वो यहाँ से शिफ्ट होकर सिक्सटी डिग्री आ जाए, तो हम क्या करना है, हमें सिक्सटी डिग्री स्विच करना है। तो ये जो सिक्सटी डिग्री स्विच करने का जो टाइम है, यानी कितनी देर बाद साठ degree rotating magnetic field switch करोगे, ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा कि रोटर कितनी देर बाद साठ डिग्री मूव कर पाया। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो रोटर कितनी देर में साठ डिग्री मूव कर पाया, रोटर कितनी देर में साठ डिग्री मूव कर पाया, ये डिसाइड करेगा कि जो तुम्हारी rotating magnetic field है वो साठ डिग्री कब मूव करेगी। क्लियर हो रहा है? यानी कि स्विचिंग पैटर्न जो पहले थे S one S five S six, वहां से S one S two S six कितनी देर बाद जाएगा, तो ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा रोटर कितनी देर में साठ डिग्री मूव कर रहा है। तो टाइम रोटर यानी कि रोटर को जितना टाइम लग रहा है साठ डिग्री मूव करने में, यही टाइम डिसाइड करेगा कि स्विच को बदलने में कितना देर लगेगी, यानी कि time taken to shift switching pattern, यानी स्विचिंग पैटर्न को शिफ्ट करने में कितना टाइम लगेगा, स्विचिंग पैटर्न जो है उनको शिफ्ट होने में कितना टाइम लगेगा। तो स्विचिंग पैटर्न ये है, पैटर्न वन से पैटर्न टू में जाने में कितना समय लगेगा, ये कहलाता है स्विचिंग टाइम। और यही, और रोटर जीरो डिग्री से सिक्सटी डिग्री मूव करने में रोटर कितनी लगेगी, ये कहलाएगा रोटर टाइम। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो आईओ भी समझ में आ गई होगी। तो ये हमने कॉन्सेप्ट यहाँ से सीखा। Now logic की बात कर लेते हैं। प्लान समझ में आ गया, क्या हो रहा है ये समझ में आ गया। अब लॉजिक कर लेते हैं। लॉजिक क्या है, हमें करना क्या होगा, हर सिक्सटी हर सिक्सटी डिग्री रोटेशन के बाद, यानी कि रोटर के हर साठ डिग्री मूव के बाद हमें स्विचिंग पैटर्न को शिफ्ट करना है। यही तो सीखा है अभी तक कि जितनी देर में, यानी कि हर सिक्सटी डिग्री रोटेशन के बाद, यानी कि रोटर मान लेते हैं यहाँ पर है, ठीक है, ये हो गया रोटर, और तुम्हारा rotating magnetic field जो है वो यहाँ पर है, रोटेटिंग, इस पे एस वन एस फाइव और एस सिक्स ऑन है मान के चलते हैं, ठीक है, sorry S one S two and S six, S one S two और एस सिक्स कंडक्ट कर रहे हैं। नाउ ये S one S two S six, उसके बाद दूसरा स्विचिंग पैटर्न कौन सा, ये है पैटर्न वन, दूसरा पैटर्न है पैटर्न टू है S two S four S six. तो पैटर्न वन से पैटर्न टू पे हमें कब स्विच करना है ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा रोटर कितनी देर में साठ डिग्री कवर कर रहा है, यानी कि जो टाइम है कि रोटर कितनी देर में sixty degree angle move by rotor, sixty degree rotation of rotor move by rotor, sixty degree angle जो है रोटर कितने मूव कर रहा है ये डिसाइड करेगा time switching between time switching between pattern one to pattern two, यानी कि पैटर्न वन से पैटर्न टू में जो तुम जितनी देर में जाओगे वो कौन डिसाइड करेगा, वो डिसाइड करेगा रोटर कितनी देर में जीरो से सिक्सटी डिग्री आ गया है। क्लियर हो गया यहाँ पे। So this is the logic. Now यहाँ पे आइयो समझ में आ गया होगा। तो इसी तरीके से हम लोग काम करते हैं। अच्छा एक चीज और समझ लो, इससे एक एक कॉन्सेप्ट और रह गया। तो अब क्या होगा भाई, ये कौन बताएगा ये रोटर कितनी देर में साठ डिग्री मूव कर गया, ये कौन बताएगा, ये बताएगा हमारा रोटर positional sensor.
तो रोटर के जो positional sensor हैं वो ये जानकारी देंगे कि रोटर कितनी देर में साठ डिग्री मूव कर गया। ये जानकारी जाएगी आपके कंट्रोलर में, और कंट्रोलर क्या करेगा, इसी जानकारी के हिसाब से पैटर्न वन से पैटर्न टू पे स्विचिंग सिग्नल जनरेट करेगा, यानी कि जो हाई थे उन्हें लो कर देगा और जो लो थे उन्हें हाई कर देगा on the basis of rotor position sensor. समझ में आ रहा है? तो देखो अब यहाँ पे पूरी पिक्चर क्लियर हो गई होगी। नाउ जरा पीछे एक बार देख लेते हैं, मैं यहाँ से हाँ यहाँ से एक बार देख लेते हैं। तो देखो हुआ क्या, रोटर यहाँ पे था जीरो डिग्री पे, अब ये रोटर थोड़ी देर बाद घूम के सिक्सटी डिग्री आ गया, ठीक है। वेट, रोटर था हमारा यहाँ पे जीरो डिग्री पे, ठीक है, ये रहा जीरो डिग्री पे, ओके। अब rotating magnetic field जैसे ही मैंने स्विच ऑन करा, मैंने मान के चलते हैं स्विच ऑन करा एस वन, एस फाइव और एस सिक्स को, फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल ले रहे हैं, तो मान के चलते हैं यहाँ पे जैसे ही इन्हें ऑन करा तो मान के चलते हैं नॉर्थ पोल यहाँ पे आ गया, sixty degree, sixty degree north pole आ गया। अब नॉर्थ पोल सिक्सटी डिग्री पर है तो रोटर क्या करेगा, इसको इसके साथ अट्रैक्ट होगा, अट्रैक्ट होकर रोटर घूमेगा। अब देखो जैसे ही ये होगा स्विच, ये ऑन रहेगा, यानी कि ये जो पल्सेज हैं ये हाई रहेंगी। ऐसे कब तक हाई रहेंगी, जब तक रोटर यहाँ पे मूव के नहीं आ जाता। अब देखो हाई चल रही है, ध्यान से समझना, ये हाई चल रही है, बस कुछ नहीं समझना है। अब जैसे ही रोटर घूम के यहाँ पे आएगा नॉर्थ पोल के ऊपर, जैसे ही रोटर यहाँ आ गया साउथ और नॉर्थ, अब जैसे ही यहाँ आ गया तो positional sensor ने कह दिया कि भाई रोटर जो है सिक्सटी डिग्री रोटेट कर चुका है। ये इंफॉर्मेशन जाएगी यहाँ पे sensor कंट्रोल, ये जाएगी कंट्रोलर में। कंट्रोलर क्या करेंगे, ये जो स्विच थे, अब मान लेते हैं ये पैटर्न वन था, पैटर्न वन था एस वन, एस फाइव और एस सिक्स। अगला पैटर्न होने वाला है एस टू, एस सिक्स और एस फोर, मान के चलते हैं, जस्ट एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ठीक है। तो अब देखो S one, S five, S six था। अब जैसे ही हमने देखा कि रोड positional sensor ने बताया कि रोटर भैया साठ डिग्री रोटेट कर चुका है, तो यहां से ये जानकारी गई सिग्नल कंडीशनर में, सिग्नल कंडीशनर की जानकारी गई कंट्रोलर ने, कंट्रोलर ने क्या करा, तुरंत ही पैटर्न को स्विच कर दिया, यानी कि यहाँ जो पल्सेज जनरेट हो रही थी ना ये, अब देखो अगला क्या, एस वन को ऑफ करना है तो एस वन को लो कर देंगे, ठीक है, एस वन को लो कर देंगे, एस टू को हाई कर देंगे, यानी कि लो चल रहा था इसे हाई कर देंगे, एस सिक्स को हाई रहने देंगे क्योंकि ये ऑन है अभी भी, एस फोर को एस फोर को वापस से लो चल रहा था इसे हाई कर देंगे। क्लियर हो रहा है, ये लो के लो ही चलता रहेगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। और एस फाइव एस फाइव तुम्हारा है बंद हो गया तो एस फाइव को भी लो कर देंगे। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो देखो इस तरीके से हाई लो हमने क्रिएट कर दिए। क्लियर हो गया। तो ये कौन करेगा, ये करेगा कंट्रोलर। कंट्रोलर जो पल्स दे रहा था इन पल्सेज में चेंज ला देगा। क्लियर हो रहा है। तो जो पल्स हाई चल रही थी वन की उसे लो कर दिया, फाइव की हाई चल रही थी उसे भी लो कर दिया क्योंकि इन्हें ऑफ करना था, टू लो था तो टू को हाई कर दिया, थ्री दोनों में नहीं है तो थ्री को लो ही रहने दिया, फोर पहले नहीं था अब ऑन करना है तो इसको हाई कर दिया। तो ये कौन करेगा, ये स्विच जो पल्सेज हैं उनको कब हाई और कब ऑन करना है ये कंट्रोलर करेगा on the basis of rotor position sensor. तो अब आपको पूरी पिक्चर क्लियर हो गई होगी। और जैसे ही ऐसा होगा, जैसे ही हम स्विचिंग पैटर्न वन से पैटर्न वन से पैटर्न टू पे जाएंगे, नॉर्थ पोल जो यहाँ पे था ये साठ डिग्री घूम करके यहाँ पे आ जाएगा। अब जैसे ही यहाँ आ जाएगा फिर से रोटर इसकी तरफ अट्रैक्ट होगा, अब क्या होगा, अब जैसे ही नॉर्थ पोल यहाँ पे आएगा तो अब क्या होगा, ये पैटर्न कब तक बना रहेगा, ये तब तक बना रहेगा जब तक रोटर फर्दर साठ डिग्री मूव नहीं कर जाता। जैसे ही रोटर फर्दर साठ डिग्री मूव करेगा, घूम के यहाँ पे आएगा नॉर्थ साउथ साउथ नॉर्थ, उसी बात तुरंत ही पोजीशन sensor कहेगा भाई फिर से साठ डिग्री रोटर मूव करके, फिर से ये सेम प्रोसीजर शुरू हो जाएगा और स्विचिंग पैटर्न वन से टू एंड टू से थ्री पे चला जाएगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो इस तरीके से रोटर जो है तीन सौ साठ डिग्री मूव करता है। क्लियर हो गया। तो अब ऑब्जेक्टिव की तरफ देख लेते हैं। ऑब्जेक्टिव हमने पहला ऑब्जेक्टिव पूरा कर लिया भाई, थ्री फेज सप्लाई ये वाला कर लिया था। फिर हमने स्विच ऑन एंड ऑफ करके देख लिया कैसे होंगे। Now finally हमने क्या करा है, bldc को रोटर को self start कर लिया with the help of switching control and positional sensor की मदद से। I hope कोई डाउट नहीं होना चाहिए, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताएं। यहाँ पे bldc motor की सीरीज लगभग खत्म हो गई है। अगर कुछ और नया मुझे मिलेगा तो मैं आपको अलग से शेयर कर दूंगा, लेकिन bldc motor यहाँ पे कंप्लीट हो गई है। छह लेक्चर मैंने करीब करीब बनाए हैं bldc motor पे, पूरा डिटेल में आपको जानकारी दी है, पूरी bldc motor बहुत डिटेल में हमने डिस्कस करी है। फिर भी कोई चीज़ छूट गई है तो भाई कमेंट सेक्शन बता दो, मैं उसके ऊपर देख लूंगा, टाइम बना मिलेगा तो उसके ऊपर भी वीडियो आपके सामने जरूर बनाऊंगा। पोजीशन sensor के ऊपर अगर चाहते हो मैं बनाऊं तो अगेन कमेंट में आपको पोजीशन sensor बताना पड़ेगा। नाउ इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं भैया। तो इस क्वेश्चन के लिए आपको ये दो लेक्चर्स देखने बहुत जरूरी हैं। ये दो लेक्चर्स मैंने ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ कि मैग्नेटिक सेलियंसी क्या होती है और दूसरी बात magnetic saliency permanent magnet machine के अंदर क्या होती है। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन है एक्सडी और एक्सक्यू के बीच में क्या रिलेशन है। एसपीएम, एसपीएम का मतलब होता है, एसपीएम के बारे में बता मैं कई बार बता चुका हूँ। एसपीएम का मतलब होता है surface surface mount permanent magnet rotor, यानी कि ऐसा रोटर जिसके ऊपर सरफेस के ऊपर यहाँ पे नॉर्थ साउथ लगा हुआ है, नॉर्थ साउथ। अगर देखो दो तरीके के परमानेंट मैग्नेट रोटर होते हैं, एक होते हैं जो सरफेस माउंट यानी कि जिसके अंदर सरफेस रोटर के सरफेस के ऊपर परमानेंट मैग्नेट लगता है, और दूसरे होते हैं जिनके अंदर रोटर के अंदर परमानेंट मैग्नेट लगी होती है नॉर्थ साउथ ऐसे। ये होते हैं I P M interior interior mount permanent magnet, ये होते हैं S P M surface mount permanent magnet rotor. Now आपको एक चीज़ मैंने बताई हुई है कि अगर हम बात कर लेते हैं इनकी, तो देखने में तो इनके पास फिजिकल सेलियंसी है, लेकिन अगर मैग्नेटिक सेलियंसी की बात करें तो परमानेंट मैग्नेट की जो परमेबिलिटी होती है वो एग्जैक्टली इक्वल होती है एयर की परमेबिलिटी के। यानी कि अगर तुम मैग्नेट की नज़र से देखोगे, एक मैग्नेट की नज़र से अगर हम देखें तो हमें एयर और परमानेंट मैग्नेट इनके बीच में कोई डिफरेंस नहीं लगेगा। तो अगर हम बात करते हैं फ्लक्स की, तो अगर फ्लक्स यहाँ से एंटर कर रहा है तो ये जो नॉर्थ पोल है ये बिल्कुल एयर की तरह ही वर्क करता हुआ दिखेगा। तो ये देखिएगा अगर हम यहाँ से एंटर कर रहे हैं, ठीक है, तो हमने इतना डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है, और जब क्यू एक्सिस पे कवर कर रहे हैं तो वहाँ पे भी इतना डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है। ये दोनों बराबर हैं, तो क्योंकि ये दोनों बराबर हैं तो इनका रिएक्टेंस भी बराबर होगा, तो इसीलिए approximately X D equal to X Q. तो आंसर है इसका सी। क्लियर हो गया यहाँ पे। जितने लोगों ने आंसर सही निकाला है उनको कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि उन्होंने यानी कि लेक्चर समझे हुए हैं, और जिनने नहीं निकाला है यानी कि जिनको नहीं पता ये कैसे हुआ एक्स डी एक्स क्यू कैसे बराबर हो गए, वो इन दोनों लेक्चर्स को देखें।
तो I hope lecture आपको पसंद आया होगा। यहाँ पे इस लेक्चर को कंक्लूड कर देते हैं। यहाँ पे लेक्चर के साथ साथ bldc motor को भी मैं कंक्लूड कर दे रहा हूँ। bldc motor की एक जर्नी थी जो मैंने छः लेक्चर में कवर करी है। I hope ये सीरीज़ आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कर सकते हैं, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। और किसी भी तरीके की अगर आप कोई टेक्निकल प्रॉब्लम से डील कर रहे हैं, यानी कोई टेक्निकल टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट सेक्शन बताएं, हो सकता है आने वाले लेक्चर में आपके उसी टॉपिक पे बना दूं। आपने अपना कीमती समय दिया, अगेन उसके लिए thank you.